नमस्कार दोस्तों, अगर भगवान आपको कष्ट के पास ले आए तो अवश्य ही वो तुम्हें कष्ट के पार भी ले जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 7 सितंबर दिन बुधवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आज बुधवार है, गणपति महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट में जय गणपति महाराज जरूर लिखना। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। आप बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 7 सितंबर 2022 दिन बुधवार। आज की तिथि है द्वादशी। आज का नक्षत्र है उत्तराषाढ़ नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह छह बज के तीन मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम छह बज के छत्तीस मिनट पे। दोस्तों, आज का शुभ समय सुबह दस बज के चौवालीस मिनट से दोपहर बारह बज के उन्नीस मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय शाम चार बज के पचपन मिनट से शाम पांच बज के छियालीस मिनट तक। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है 9 और लकी कलर है नीला। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, इस हालात में ज्ञान भी हो सकता है बेहद घातक, नहीं किया ये काम तो होगा नुकसान। जी हाँ दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं अपच की स्थिति में व्यक्ति को हल्का भोजन या फिर खाना नहीं ग्रहण करना चाहिए। इससे पेट से संबंधित समस्याएं और बढ़ जाती है। इस अवस्था में भोजन जहर के समान बताया गया है। एक स्वाभिमानी गरीब व्यक्ति के लिए समारोह, शादी, उत्सव सब बेकार होते हैं, क्योंकि ऐसी जगह उसकी स्थिति एवं उसकी आर्थिक परिस्थिति का मजाक उड़ाया जाता है, जिसे वो सहन नहीं कर पाता, और ऐसे मजाक उसके लिए जहर के समान होते हैं। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना।
अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, स्वास्थ्य का ख्याल रखें, नहीं तो लेने के देने पड़ सकते हैं। आर्थिक जीवन की स्थिति आज अच्छी नहीं कही जा सकती। आज आपको अपना बचत करने में थोड़ी मुश्किलें आ सकती हैं। परिवार की किसी महिला सदस्य की सेहत चिंता की वजह बन सकती है। अपने प्रिय की नाराजगी के बावजूद अपना प्यार जाहिर करते रहे। आपने बीते दिने कार्य क्षेत्र में कई काम अधूरे छोड़े, जिसका भुगतान आज आपको करना पड़ सकता है। आज आपका खाली वक्त भी ऑफिस के काम को पूरा करने में लगेगा। आपकी बीती जिंदगी का कोई राज आपके जीवन साथी को उदास कर सकता है। समय मुफ्त जरूर है, पर बेशकीमती भी है, इसलिए अपने अधूरे कार्यों को निपटाकर आप आने वाले कल के लिए निश्चित हो सकते हैं। साथ ही आपको बताएं दोस्तों, ध्यान रहे आज स्वास्थ्य संबंधी मामले आपकी प्राथमिकता रहेंगी। हो सकता है मेडिकल जांच के लिए अस्पताल भी जाना पड़े। अभी विदेशी संबंधों या व्यापार की भी संभावना है। विनाश, धोखा या भय आपको मानसिक समस्याएं प्रदान करेंगे, लेकिन अपने मजबूत इरादों से आप कोई भी जंग आसानी से जीत सकते हैं। आप जीवन में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। धन और रोमांस के मामले में भाग्य आपके साथ है। आज हर काम पूरी निष्ठा से करें और छोटी बातों का भी ध्यान रखें। उम्मीद सबसे रोमांचक चीजों में से एक है और जिसे आप चाहते हैं वो आपको जरूर मिलेगा। याद रखें, जो भी आप बीजेंगे बाद में उसे ही काटेंगे, इसलिए सोच समझकर आगे बढ़ें। दोस्तों, किसी खास की जुदाई के भय के कारण आप अभी तन्हा महसूस कर रहे हैं, जिससे आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है। अगर लव लाइफ में समस्याएं आ रही हैं तो अपने सोचने व व्यवहार के तरीके को परिवर्तित करें। अपने पार्टनर को वो सम्मान दे जिसका वो हकदार है। आज आपका आर्थिक से लेकर रोमांटिक जीवन सब कुछ बेहतरीन है। अगर सच में प्यार पर भरोसा है तो वो आपको अवश्य मिलेगा जिसे आप चाहते हैं। रोमांस में आपको केवल पहल करने की ही आवश्यकता है। उसके बाद प्रेमी की मनचाही प्रतिक्रिया आपके समक्ष होगी। जीत के लिए आशा की रस्सी को मजबूत और मन में विश्वास होना चाहिए। साथ ही आपको बताएं, दिन की शुरुआत अच्छी खबर से होगी। आप काफी समय से जिस योजना पर काम कर रहे थे वह आज फलीभूत होगी। सहकर्मियों के साथ कहीं बाहर जा सकते हैं, आपको अच्छा लगेगा। आज वित्त संबंधी कोई फैसला लेंगे जो भविष्य में लाभकारी होगा। आज किसी तीर्थ की यात्रा भी कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आइए जानते हैं। तो दोस्तों आपके पार्टनर के साथ छोटी मोटी कहासुनी हो सकती है। हालांकि ऐसा होना मुश्किल है, लेकिन विवाद में पड़ने या चिढ़ने वाले जवाब देने से बचें। आज छोटे मुद्दे भी बेवजह बड़े बन सकते हैं। टकराव की स्थिति ना आने दें। आपको अपने बच्चों पर विशेष ध्यान देने और उनके साथ बहुत अच्छा समय बिताना चाहिए। आज रोमांटिक ट्रिप पर जाने की बजाय पारिवारिक पिकनिक पर जाना बेहतर होगा। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों नए और अलग-अलग कार्य करने के अवसर आज आपके रास्ते में आएंगे। आज नए ग्राहक और विभिन्न परियोजनाएं आपके पास आ सकती हैं और कुछ में तो इतनी संभावनाएं होंगी कि वह आपको अपने सपनों की या महत्वपूर्ण परियोजनाएं बन सकती है। इस अवसर का फायदा उठाने के लिए आपको आज अतिरिक्त मेहनत करनी होगी और आप इसे करते हुए आनंद को महसूस करेंगे। तो दोस्तों ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।